हेलो प्रिय विद्यार्थीगण, सभी का स्वागत है DA English academy में। और आज की क्लास में हम करेंगे जो फुटप्रिंट का लेसन फाइव है, जिसका नाम है footprints without feet, बिना पैरों के पंजों के चिन्ह। तो देखिए इसका पहला क्वेश्चन हमारा, how did the invisible man first become visible. देखिए पहले तो यहाँ पर मीनिंग से देख लीजिए, इनविजिबल को होता है अदृश्य, लिख लीजिए आप, राइट डाउन कर लीजिए, और विजिबल होता है दृश्य, है ना। तो यहाँ पर क्वेश्चन है कि how did the invisible man first become visible. तो अदृश्य आदमी, इनविजिबल मैन अदृश्य आदमी पहली बार, फर्स्ट मतलब होता है पहली बार, है ना, बिकम विजिबल मतलब पहली बार कैसे दिखा, ये कैसे दिखाई दिया। तो देखिए इसका answer, Griffin was completely invisible. जो ग्रिफिन नाम का पर्सन है वो कम्प्लीटली होता है पूरी तरह, पूरी तरह क्या था, इनविजिबल था, मतलब अदृश्य था। तो Griffin was completely invisible, Griffin पूरी तरह से अदृश्य था। फर्स्ट टाइम पहली बार, first time only his footprints on mud were seen by two boys later on. अब देखिए पहली बार क्या हुआ, फर्स्ट टाइम पहली बार, सिर्फ, सिर्फ पहली बार उसके footprints, footprints होते हैं पद चिन्ह, राइट डाउन कर लीजिए आप लोग, footprints होते हैं पद चिन्ह। तो उसके पद चिन्ह पहली बार दिखाई दे कहाँ पर, ऑन मड, मड होता है कीचड़, मड मीन्स कीचड़, were seen by two boys later on, है ना, बाद में दो लड़कों को उसके पद चिन्ह कीचड़ पर दिखाई दिया। इतना समझ में आ गया। आगे देखिए, ही वाज विजिबल टू, अब वो दृश्य दिखाई दिया, है ना, he was visible to the assistants of the London store. देखिए अब यहाँ पर बता रहे हैं वो कि यहाँ पर बाद में लंदन में एक स्टोर, स्टोर मतलब होते हैं जैसे अपन बोल सकते हैं दुकान वगैरह, तो लंदन में एक स्टोर में वो सहायक या कर्मचारी द्वारा देखा गया। विजिबल होता है दिखाई देना, है ना, तो ही वाज विजिबल, वो दिखाई दिया, कहाँ पर दिखाई दिया, to the assistants of the London store, London के स्टोर में एक कर्मचारी या सहायकों द्वारा दिखाई दिया। वेयर ही वाज, वहाँ पर he was caught sleeping fully dress, जहाँ पर उस दुकान में, उस स्टोर में उसने स्लीपिंग फुली ड्रेस, उसने पूरी तरह से क्या कर रखे थे, कपड़े पहन रखा था, है ना, कपड़े पहने सोता हुआ पकड़ा गया वो। तो ही वाज कॉट, देखिए कॉट मीन्स होता है पकड़ना, कैच की सेकंड फॉर्म कॉट, है ना, कॉट स्लीपिंग, स्लीपिंग मतलब सोना, स्लीप सोना, स्लीपिंग सोता हुआ, फुली ड्रेस मतलब पूरी तरह, फुली ड्रेस होता मतलब उसने पूरे कपड़े पहन रखे थे और वो सोता हुआ पकड़ाया गया था। चलिए तो क्वेश्चन नंबर वन हमारा यहाँ पर कंप्लीट होता है। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, क्वेश्चन नंबर टू है आपका, why was Griffin wandering the streets, why was Griffin wandering the streets. Streets होता है गलियाँ और वंडरिंग मीन्स होता है घूमना। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन है था आपका कि why was Griffin wandering the street, जो ग्रिफिन है वो गलियों में क्यों घूम रहा था। तो आंसर देखिए इसका, Griffin was a lawless man. तो देखिए यहाँ पर जो वर्ड आया लो एंड लेस, मतलब लो मीन्स होता है नियम और लेस मतलब नहीं, तो नियम को नहीं मानने वाला। तो ग्रिफिन क्या था, एक नियम को नहीं मानने वाला क्या था, व्यक्ति था, लो लेस मैन था वो। हिज लैंडलॉर्ड, उसका जो मालिक था, भूमि का जो मालिक था, डिसलाइक्ड हिम, अब वो डिसलाइक करता था मतलब नापसंद करता था किसको, ग्रिफिन को। भाई कोई भी मालिक होगा वो नौकर को पसंद तो करेगा नहीं। तो देखिए हिज लैंडलॉर्ड डिसलाइक्ड हिम, उसको वो डिसलाइक करते थे, नापसंद करते थे। उसका जो मालिक था उसको ग्रिफिन को नापसंद करता था। एंड वांटेड, और वो हमेशा चाहता था, वांटेड चाहता, to get rid of him, उससे गेट राइड मतलब उससे छुटकारा चाहता था। टू टेक रिवेंज, तो उसने क्या करा, बदला लेने के लिए, रिवेंज मीन्स होता है बदला और टेक लेना, तो उसने क्या करा, जो ग्रिफिन है उसने बदला लेने के लिए क्या किया, he had set fire to the house, he had set fire to the house, उसने क्या करा, हाउस में, घर में क्या कर दी, आग लगा दी, सेट फायर कर दी, उसने घर में आग लगा दी। ही बिकेम होमलेस, अब वो जैसे घर में आग लग गई तो ग्रिफिन क्या हो गया, बिकम होमलेस हो गया। होमलेस मतलब जिसके पास घर नहीं रहता है, तो भाई वो बेघर हो गया, उसके पास घर नहीं था। फिर क्या हुआ कि ही रिमूव्ड हिज क्लोथ, उसने क्या करा, अपने कपड़े को भी क्या कर दिया, रिमूव्ड कर दिया, मतलब कपड़े भी उतार दिए, निकाल दिए। सो डेट ताकि ही कैन बिकम इनविजिबल, ताकि वो क्या दिखाई दे, अदृश्य दिखाई दे। सो इसलिए he was wandering the street, इसलिए वो गलियों में घुमा करता था क्योंकि उसके पास घर भी नहीं है, कपड़े भी नहीं है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं। आई होप आपको क्वेश्चन और आंसर बहुत अच्छी तरह के समझ में आ रहे होंगे दोनों। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा, why does Mrs Hall find the scientist eccentrics. देखिए why does Mrs Hall, ये नाम है एक फीमेल महिला का, तो why does Mrs Hall find the scientist, scientist होता है वैज्ञानिक, एसेंट्रिक्स, एसेंट्रिक्स क्या होता है, एसेंट्रिक्स ये होता है सन की। तो why does Mrs Hall find the scientist, जो मिसेज हॉल है, मिसेज हॉल को वैज्ञानिक सनकी क्यों लगता है, जो वैज्ञानिक है वो सनकी क्यों लगता है, मिसेज हॉल को जो वैज्ञानिक है वो एसेंट्रिक मतलब सनकी क्यों लगता है। तो देखिए answer, there are few reason, उसके कुछ कारण हैं, रीज़न होते हैं कारण और फ्यू मीन्स कुछ। तो देखिए क्या क्या कारण है। पहला कारण, he is coming to inn in winters, वो जो आता है he is coming to inn winters, winter मतलब होता है जैसा भी चल रहा है विंटर, शरद ऋतु है ना, तो मतलब वो सर्दियों में होटल में आता है। इन मतलब क्या होता है यहाँ पर, इन में होता है होटल, जो हो जाएगा आपका होटल। देखिए तो यहाँ पर जो इन है, इन का मीन्स होता है होटल। तो ही इज़ कमिंग, कमिंग आना, टू इन विंटर्स, वो सर्दियों में होटल में आता है। हिज स्ट्रेंज अपीयरेंस, और वह कैसा दिखाई देता है, स्ट्रेंज मतलब विचित्र, विचित्र दिखाई पड़ता है, अपीयरेंस दिखाई पड़ना, दिखाई देना। तीसरा है his unwillingness to talk to anybody, वो क्या करता है कि एनीबडी मतलब किसी से भी बात करने की उसकी अनविलिंगनेस है, मतलब इच्छा ना होना। अनविलिंगनेस मतलब क्या होता है, इच्छा ना होना, तो उसकी किसी से भी बात करने की इच्छा नहीं होती है।
अगला है he is coming for isolation to Iping. तो देखिए यहाँ पर आईपिंग, ये आईपिंग है, तो आईपिंग का मीन्स आईपिंग होता है। ही इज़ कमिंग मतलब आता है for isolation to Iping. Iping में एकांत की खोज में आता है वो। आइसोलेशन होता है एकांत। अभी कोविड के समय में देखो सभी ने अपने आप को आइसोलेशन किया था, तो भाई आइसोलेशन एकांत, ठीक है, तो आईपिंग में एकांत की खोज में आना। तो ये सब बातें क्या बतलाती है कि जो साइंटिस्ट है, जो वैज्ञानिक है, वो कैसा एसेंट्रिक मतलब सन के, चले इसेंट्रिक सन की है वो। अब देखिए नीचे दिए ऑल दिस रीजन, अब ये सभी जो रीज़न है कारण है मेड, वो बतलाते हैं कि मिसेस हॉल जो है considers him as the eccentric scientist, मतलब सन के वैज्ञानिक का एक कारण है, ठीक है। तो मिसेज हॉल को वैज्ञानिक सन की क्यों लगता है, उसका एक कारण है। चारों कारण अपन देख चुके हैं यहाँ पर। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। अगला क्वेश्चन है हमारा, देखिए क्वेश्चन नंबर फोर क्या है आपका, what curious episode occurs in the study. मिल गया आपको क्वेश्चन, देखिए इसका आंसर देख लीजिए आप। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन हमारा व्हाट क्यूरियस, एक मिनट इसको हम ब्रश ले लेते हैं। तो देखिए what curious episode occurs in the study, study मतलब अध्ययन में जो एपिसोड है वो जिज्ञासु, क्यूरियस होता है जिज्ञासु एपिसोड जो है वो घटित क्या हुआ। तो देखिए इसमें आगे बढ़ते हैं, एक clergyman and his wife, clergyman को हम बोलते हैं पादरी, क्या बोलते हैं हम, पादरी। तो यहाँ पर देखिए एक clergy man and his wife और उसकी पत्नी वर अवेकेंड मतलब होता है जागते थे वो, by noises in the study very early in the morning, मतलब सुबह रोज जल्दी, अर्ली मॉर्निंग सुबह रोज जल्दी, है ना, और वो स्टडी करते थे, पढ़ाई करते थे बाई नॉइसेस, है ना, ताकि किसी प्रकार का शोरगुल ना हो। फिर क्या हुआ, क्रीपिंग डाउन स्टेयर्स, और वो डाउन स्टेयर मतलब जो सीढ़ियाँ उससे नीचे आते हैं क्रीपिंग रेंगते हुए, they hear the chink of money, उनको सुनाई दिया। क्या सुनाई दिया, चिंक ऑफ मनी, मतलब मनी के जो पैसे रहते हैं ना, उसके जो सिक्कों को अपन बजाते हैं तो उसको बोलते हैं चिंक ऑफ मनी। उस पैसे की खनखनाहट सुनाई दी। Being taken from the clergyman desk, जो कि किधर से आ रही थी आवाज़ जो है डेस्क की ओर से आ रही थी, क्लर्जी मैन के डेस्क की तरफ से। तो ही एंड मतलब क्लर्जी मैन एंड हिज वाइफ और उसकी पत्नी लुक्ड अंडर द डेस्क, उन्होंने डेस्क के अंदर नीचे देखा, एंड बिहाइंड और पीछे देखा, द कार्टन्स और पर्दे के पीछे देखा, and even up the chimney और वो चिमनी को लेकर सभी जगह उन्होंने देखा। There was not, there was not a sign of anybody, वहाँ पर किसी के भी साइन दिखाई नहीं दिया, मतलब किसी प्रकार का चिन्ह नहीं दिखा दिया एनीबडी किसी का भी। तो येट द डेस्क, फिर भी जो डेस्क था हैड बीन ओपन, पर वो जो डेस्क था वो क्या था, खुला हुआ था। And the housekeeping money was missing, और वहाँ से जो पैसा जो जमा किया था उन्होंने उस लॉकर में पैसा नहीं था, मतलब पैसा गायब हो गया था।
चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर देखते हैं अपन। क्वेश्चन नंबर फाइव के हमारा कि what other extraordinary things happen to at the inn. तो देखिए यहाँ पर दिया what other extraordinary things happen at the inn. पहले तो देख लीजिए आप लोग 2022 का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, 2022 के एनुअल एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ था। तो देखिए what other extraordinary things happen at the inn. भाई इन में बता चुका हूँ आपको कि इन का मीन्स क्या होता है, होटल होता है। होटल में है ना, एट द इन होटल में जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मीन्स होता है असाधारण, क्या होता है असाधारण, ठीक है, और हैपन्स मतलब घटना होना। तो what other extraordinary things happen at the inn, तो होटल में और क्या असाधारण घटना घटी, हैपन मतलब होना, घटित होना, तो क्या असाधारण घटना घटी और अदर और। तो देखिए many many extraordinary things happened in the inn, इनमें घटी विच आर फॉलोअर्स, जो कि नीचे दी गई है। देखिए पहली क्या घटना घटी थी, जो हमारे Mrs Hall found Griffin door opens. Mrs Hall ने क्या पाया, मिसेस हॉल को जो हॉल है उसको जो दरवाज़ा है, ग्रिफिन का दरवाज़ा है, खुला मिला, ठीक है। द रूम वाज एम्प्टी, और जो कमरा क्या था पूरा खाली था। तो मिसेस हॉल को ग्रिफिन का कमरा खुला मिला और कमरा पूरा खाली था। आगे समझ में। चलिए देखिए सेकंड, देखिए she heard sniff close to hear, sorry close to her ear. She heard उसने सुना, उसे अपने कानों के पास छींक की आवाज़ सुनाई दी। देखिए स्नीज, ये स्नीफ सीज होता है वो, स्नीज और स्नीफ छींक है ना। तो सी हियर्ड, देखिए उसने सुना, हियर्ड मीन्स होता है सुनना, इसने छींक की आवाज़ सुनी, क्लोज्ड टू हर ईयर, अपने कानों के पास, ईयर में होते कान, उसने अपने कानों के पास छींक की आवाज़ सुनाई दी। तीसरा पॉइंट हमारा the hat on the bed post leapt up and dashed on Mrs Hall's face. अब देखिए यहाँ पर क्या किया कि जो पहले तो देखिए बेड पोस्ट होता है बिस्तर, है ना, तो बेड पोस्ट जो है आपका, तो बेड पोस्ट के पाए पर, है ना, लेफ्ट अप होता है पाया, पाए पर रखा हेड उछला, क्या उछला, हेड, हेड मीन्स क्या होता है टोपी, हेड मीन्स होता है टोपी आपका। तो यहाँ पर हो जाएगा हेड ऑन द हेड, कहाँ पर रखा हुआ था, बिस्तर के पाए पर, बेड पोस्ट लीप अप, तो बिस्तर के पाए पर जो रखा हेड है, जो टोपी है वो क्या उछला, एंड मिसेज हॉल के चेहरे पर, एंड डैश, ठीक है, डैश कहाँ पर उछल के कहाँ है वो, on the Mrs Hall face, Mrs Hall के चेहरे पर जाकर लगा, क्या वो आपका हेड टोपी। चलिए पॉइंट डाल लेना आप लोग, ऐड कर लेना इसको। चौथा पॉइंट है the chair, T H the, यहाँ पर हो जाएगा the chair, the chair started, S T R T started moving, देखिए द चेयर स्टार्टेड मूविंग, और क्या उसने वहाँ पर पाया, और क्या घटना घटी, जो कुर्सी थी, चेयर मीन्स देखिए यहाँ पर चेयर, ये जो वर्ड आया चेयर मीन्स होती है कुर्सी, है ना, और मूविंग मतलब हिलना, एक स्थान से दूसरे स्थान जाना। तो जो चेयर है वो कुर्सी है जो हिलने लगी, क्या हो गया, हिलने लगी। तो ये सभी घटनाएँ थी जो वहाँ पर और घटनाएँ असाधारण घटी थी वहाँ पर, ठीक है। ये तीसरा पॉइंट हमने इसमें कवर कर लिया है और चौथा पॉइंट डालकर आपको लिखना द चेयर स्टार्टेड मूविंग। चलिए आंसर नंबर फाइव यहाँ पर हमारा कंप्लीट होता है। अब देखते हैं आंसर नंबर सिक्स है, जो कि आपके इस जो लेसन फाइव है इसका लास्ट क्वेश्चन है और आंसर है। देखिए इसका, how would you assess Griffin as the scientist. देखिए एसेस होता है आपका, how would you assess Griffin, आप कैसे एसेस होता है अनुमान लगाना, तो आप कैसे अनुमान लगा सकते हो जो ग्रिफिन है वो जैसे कि एक साइंटिस्ट है, क्या है वो साइंटिस्ट। तो देखिए इसका आंसर जो है आपका आंसर देख लीजिए। देखिए पहला तो क्या बताया उसमें कि वो कैसा है कि वो एक साइंटिस्ट है, आप ग्रिफिन का एक वैज्ञानिक के रूप में कैसे मूल्यांकन करेंगे, तो how would you assess मूल्यांकन करना या अनुमान लगाना ग्रिफिन एज ए साइंटिस्ट के ग्रिफिन जैसा एक साइंटिस्ट है। आंसर आपका आफ्टर रिपीटेड एक्सपेरिमेंट्स, बार बार प्रयोग करने के बाद Griffin had discovered how to make the human body transparent. उसने क्या करा कि डिस्कवर्ड की मतलब खोज की कि how to make the human body, मतलब ह्यूमन बॉडी को कैसे आदर्श बनाया जा सकता है, ये कैसे बनाते हैं। तो इसकी खोज किसने की, ग्रिफिन ने की। तो this was a big achievement, इसकी ये बहुत बड़ी उपलब्धि थी। हाउएवर जैसे तैसे ही मिसयूज्ड हिज डिस्कवर्ड, पर उसने क्या करा, अपने जो खोज की डिस्कवर्ड किया था उसने कि ह्यूमन बॉडी को ट्रांसपेरेंट करने का, उसका मिसयूज्ड किया, मतलब दुरुपयोग किया, गलत यूज़ करा, मिसयूज्ड किया डिस्कवर्ड फॉर पर्सनल गेन, ठीक है ना, उसने अपने व्यक्तिगत लाभ के लिए उसका मिसयूज़ करा, एंड फॉर हर्टिंग अदर्स, और दूसरे का, दूसरे को क्या पहुँचाई, चोट पहुँचाई। तो इसीलिए he can be term as a brilliant scientist, इसलिए अपन उनको क्या बोल सकते हैं, एक चतुर वैज्ञानिक बोल सकते हैं जिन्होंने व्यक्तिगत लाभ के लिए खोज की। He was not a noble one, वहाँ ये कोई महान व्यक्ति नहीं है, मतलब अच्छा इंसान, ईमानदार इंसान नहीं है।